हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रही हूँ एक और नई डिजाइन के बेबी सॉक्स। इसमें देखिए मैंने रैबिट की डिजाइन डाली है और इसको मैंने दो कलर से बनाया है। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। ये देखिए सबसे पहले मैं फंदे डालूंगी। तो यहाँ पे इस तरह से ये देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, इस तरह से हम यहाँ पे उनतालीस फंदे ले लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे मैंने उनतालीस फंदे ले लिए हैं। अब देखिए हम फर्स्ट रो इसमें उल्टी बुनेंगे इस तरह से, ऐसे। ये देखिए दोनों तरफ से इसको ऐसे ही बुनना है। ये देखिए ये देखिए इस तरह से हम ये रो पूरी करेंगे, उल्टी रो उधर से उल्टी बुनेंगे। तो ऐसे ही हम यहाँ पे दस सलाइयां बना के कंप्लीट करते हैं और ये पांच गांठ स्टिच आ जाएंगे हमारे पास। फिर हम आगे का आपको दिखाते हैं। ये देखिए यहाँ पे दस रो बना के मैंने कंप्लीट कर ली। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच इधर से, तो टोटल ये दस रो बनाई है मैंने। ये दो रो में एक लाइन आती है। आप देखिए यहाँ पे हमारे पास उनतालीस फंदे हैं, तो चौदह फंदे हम यहाँ पे उल्टे बुनेंगे, चौदह हम इधर रखेंगे, ग्यारह फंदे हम बीच में लेंगे। फंदे आपको इसी तरीके से तीन जगह डिवाइड करने हैं, जितना बड़ा आप या छोटा बना रहे हैं अपने हिसाब से। तो यहाँ से देखिए अब हम इस फंदे को उतारेंगे बूल अपने तरफ। ये देखिए दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। अब देखिए इस मार्कर को हम इस पे ले लेंगे ऐसे। चौदह फंदे बनाने के बाद यहाँ पे देखिए बूल को हम पीछे करेंगे ऐसे, और यहाँ पे दो फंदे सीधे, ये देखिए एक और दो, एक उल्टा, बूल को फिर से पीछे करेंगे, दो सीधे, एक उल्टा। ये देखिए यहाँ पे दस रो बना के मैंने कंप्लीट कर ली है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, तो दोनों तरफ की यहाँ पे दस रो बनाई है और मेरे पास देखिए उनतालीस फंदे हैं। अब हम इन फंदों को तीन जगह डिवाइड कर देंगे। तो देखिए चौदह फंदे यहाँ पे लिए हैं, ग्यारह फंदे सेंटर में और चौदह फंदे इस साइड। आप बड़ा या छोटा जैसा भी बना रहे हैं, आपको फंदे इसी तरीके से तीन जगह करने हैं। अब देखिए पहले हम चौदह फंदे उल्टे बुन लेंगे। ये देखिए, ये दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। चौदह फंदे बनाने के बाद अब हम इस मार्कर को इस पे ले लेंगे और हम बूल को पीछे कर देंगे। यहाँ पे देखिए दो फंदे सीधे, बूल को आगे एक उल्टा, बूल को पीछे दो सीधे, बूल को आगे एक उल्टा, बूल को पीछे दो सीधे, बूल को आगे एक उल्टा और बूल को पीछे दो सीधे। तो देखिए यहाँ पे मैंने ये ये देखिए एक, दो, तीन, चार, चार डिजाइन ये डाली हुई है। अगर आप बड़ा बना रहे हैं तो आप यहाँ पे ग्यारह की जगह पंद्रह फंदे कर लीजिए, अपने हिसाब से आपको ये फंदे कर लेने हैं। आप देखिए हम इस मार्कर को इधर कर लेंगे, बूल को अपने तरफ करेंगे, इधर की रो हम ये चौदह फंदे उल्टे बना लेंगे। ये देखिए चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह और देखिए चौदह। अब देखिए उल्टी रो में हम एक फंदा उतारेंगे, वूल को अपने तरफ करेंगे। ये चौदह फंदे हम उल्टे बनाएंगे। तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह और देखिए चौदह। चौदह फंदे बनाने के बाद अब हम फिर से मार्कर को इधर करेंगे। अब देखिए जो फंदे इधर से हमने सीधे बुने हैं उनको उल्टी रो में दो को हम उल्टा बना लेंगे ऐसे, और जो इधर से ये फंदा उल्टा बुना है उसको हम इधर से सीधा बनाएंगे, बूल को आगे करके, बूल अपने तरफ, इधर से भी हम दो उल्टे और एक सीधा ऐसे बनाएंगे। ये देखिए दो उल्टे एक सीधा, वापस दो उल्टे, मार्कर को इस पे करेंगे। यहाँ से हम चौदह फंदे उल्टे बना लेंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह और चौदह। इस तरह से। अब देखिए इधर से हम ये पहले चौदह फंदे बुनेंगे उल्टे। यहाँ पे चौदह फंदे मैंने बुन लिए। अब देखिए हम मार्कर इधर करेंगे और देखिए बुल को इधर करेंगे, दो फंदे सीधे इस तरह से, एक उल्टा, दो सीधे, एक उल्टा, दो सीधे, एक उल्टा और देखिए फिर से दो सीधे। ये देखिए इस तरह से। अब देखिए इसी तरीके से हम यहाँ पे टोटल दस सलाई बना के कंप्लीट करेंगे। ये तीसरी सलाई है हमारी, सात और हम बनाएंगे, सेम तरीका है, तो हम बना के फिर आपको दिखाते हैं। ये देखिए यहाँ पे दस रो बना के मैंने कंप्लीट कर ली। यहाँ से गिनेंगे तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच इधर की, पाँच उधर की, तो दस रो बना ली है। अब देखिए उल्टे साइड हूँ मैं और इधर से हम इसको देखिए पहले हम ये चौदह फंदे बुनेंगे, उसके बाद हम फंदे घटाएंगे। ये देखिए तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। ये देखिए चौदह फंदे मैंने बुन लिए। अब देखिए जो सीधे वाले दो फंदे हैं उनको हम उल्टा बनाएंगे, लेकिन दो का एक करेंगे ऐसे। ये कर दिया। अब बुल को इधर करेंगे, जो इधर से सीधा है उसको हम सीधा ही बुनेंगे। सिंगल एक बुन लिया, बुल अपने तरफ। अब यहाँ पे इधर से जो सीधे वाले फंदे आ रहे हैं इनको हम ऐसे दो का एक कर देंगे उल्टे तरफ से। वूल को पीछे करेंगे, एक सीधा, वूल को आगे करेंगे और देखिए इस तरह से यहाँ पे ये दो उल्टे, दो का एक कर दिया, वूल को इधर करेंगे, एक सीधा और यहाँ पे देखिए वापस दो का एक ऐसे। तो देखिए इस तरह से मैंने एक, दो, तीन, चार, चार ये धारी पड़ी हुई है, तो चार जगह मैंने दो का एक किया। अब हम यहाँ से इन चौदह फंदों को उल्टा ही बुनेंगे, तो हम इन्हें बना लेते हैं। अब देखिए हम सीधे साइड आ गए, तो अब इस रो में हम सभी फंदे उल्टे बना लेंगे। ये देखिए दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह और एक उतार लिया था तो ये चौदह फंदे हो गए। अब देखिए ये वाला फंदा भी हम ऐसे बना लेंगे और उल्टा वाला भी सीधा जो है उसको भी हम उल्टा ही बुनेंगे ऐसे, इस तरह से। पूरी रो हम उल्टा बना लेंगे। यहाँ तक मैंने पूरी रो बना ली। अब इधर से भी हम उल्टा ही बुनेंगे और वापस इधर से उल्टा बना लेंगे। तो हम यहाँ पे दो रो और बना लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं आगे का। ये देखिए यहाँ पे मैंने दो रो और बना ली हैं। अब देखिए हम यहाँ से सेकंड कलर ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं पिंक कलर ऐड कर रही हूँ। पूरी रो हम इसी से बना लेंगे, उल्टा बुनेंगे दोनों तरफ से। तो यहाँ पे हम ये रो कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे मैंने ये दो रो बना ली हैं, इधर से भी हमने इसे उल्टा बुन लिया। अब देखिए यहाँ से हम फिर से वाइट कलर लगा लेंगे। तो दो रो हम इसकी भी बनाएंगे, इधर से उल्टा बुनेंगे और उधर से भी उल्टा। अब देखिए इसी को रिपीट करते हुए हम करीब यहाँ पे बीस या बाईस सिलाई बना लेते हैं, फिर दिखाते हैं आपको। ये देखिए यहाँ पे सोलह रो मैंने बना के कंप्लीट कर ली है। आप चाहें तो यहाँ पे बीस रो भी बना सकते हैं। हमारा ये देखिए चौड़ाई काफी हो गई है तो मैंने इतना ही बनाया है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ दूनी सोलह, दो रो में ये, ये आती है तो सोलह रो कंप्लीट हो गई। अब हम यहाँ से सभी फंदे क्लोज करेंगे। ये देखिए वाइट कलर से ही ऊपर मुझे बनाना था तो मैंने वाइट की रो पे ही इसे एंड कर दिया इसका। ये देखिए यहाँ से हम इसको बंद कर लेते हैं। ये देखिए सभी फंदे मैंने बंद कर दिए। अब देखिए हम इसको सीधा साइड ऐसे कर लेंगे, अंदर के साइड, और ऊपर से हम इसकी सिलाई करेंगे। ये देखिए इस तरह से मिलाते हुए इसकी हम सिलाई करते जाएंगे। और देखिए इसी वूल को मैंने थोड़ा सा लंबा कट कर लिया, उसी से मैं सिलाई कर रही हूँ। ये देखिए यहाँ से हम जो जैसे कलर की रो है उसको हम वैसे ही मिलाते जाएंगे। ये देखिए आप देखिए यहाँ से लेके हम इसको एड़ी तक से लेंगे, एड़ी से लेके पंजे तक ऐसे।
अब देखिए यहाँ से हम ये देखिए इस तरह से ये यहाँ पे मैंने सिल के कंप्लीट कर लिया। ये देखिए इस तरह से मैंने इसको बना लिया। अब देखिए हम इसके ईयर्स बनाएंगे। तो ईयर्स बनाने के लिए हम यहाँ पे इस तरह से फंदे ले लेंगे। ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, इस तरह से हम यहाँ पे सोलह फंदे ले लेते हैं। आप अगर बड़ी Socks बना रहे हैं तो फंदे ज्यादा ले लीजिए। अब देखिए हम फर्स्ट रो यहाँ से सीधी बुनेंगे। ये मैंने सोलह फंदे ले लिए हैं ऐसे। अब देखिए यहाँ पे हम इधर से सीधा और उधर से उल्टा बनाएंगे इसको। ये देखिए पूरी रो मैंने बना ली। अब इधर से हम इस फंदे को उतार लेंगे और यहाँ से हम उल्टा बना लेंगे इस रो को। तो ये दो रो यहाँ पे कंप्लीट हो जाएंगी ऐसे। ये देखिए दो रो मैंने ये बना ली। अब देखिए हम यहाँ पे सेकंड कलर ऐड करेंगे। तो यहाँ से अब हम सीधा इसको फिर से बुनेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने ये यहाँ से ऐड कर लिया। पूरी रो हम सीधी बुन लेंगे ऐसे। इस तरह से।
ये रो मैंने बना ली। अब इधर से हम इसको उल्टा बुनेंगे और देखिए इसी तरीके से हम आठ रो बना के यहाँ पे कंप्लीट करेंगे। ये देखिए यहाँ पे आठ रो बना के मैंने कंप्लीट कर ली। अब देखिए यहाँ से हम फिर से ये यहाँ से वाइट कलर लगा लेंगे और दो सलाइयाँ हम वाइट से बनाएंगे, एक इधर से और एक उधर से, ऐसे पूरी रो हम सीधा बना लेंगे। ये देखिए पलट लेंगे। अब इधर की रो हम उल्टा बना लेंगे, इस फंदे को उतार के ऐसे। इस तरह से। ये देखिए ये बना ली मैंने। अब देखिए हम इन फंदों को बंद कर देंगे। तो ये वाला उतार लिया, इसको बुन लिया, इसको ऊपर से इसके ऐसे निकाल दिया, वापस इसको बुनेंगे, इसको निकाल देंगे ऐसे। इन फंदों को हम इसी तरीके से क्लोज करेंगे सभी को। यहाँ से ये देखिए एक सीधा बुनेंगे, पीछे साइड वाला फंदा इसके ऊपर से निकाल देंगे ऐसे। ये देखिए इस तरह से यहाँ पे मैंने फंदे बंद कर दिए। अब देखिए इसको हम ऐसे देखिए इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ से देखिए ऐसे फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने इसको कर लिया। अब देखिए अंदर वाला जो है उसको हम पहले से लेंगे। ये देखिए इस तरह से यहाँ से ये देखिए, ये देखिए यहाँ पे ये ईयर का शेप आ जाएगा यहाँ पे। अब देखिए हम यहीं से ऊपर वाला पार्ट्स जो है इसको दोनों को ऐसे सिल देंगे ऐसे। देखिए ये देखिए इस तरह से ये सिल लिया। अब देखिए इस वाले वाइट वाले पार्ट्स को हम यहाँ पे ऐसे बंद कर देंगे यहाँ तक, पिंक कलर का जहाँ तक है वूल लगा हुआ है वहीं तक। तो देखिए ऐसे, ये देखिए यहाँ पे ये, ये देखिए ये प्यारे से ईयर्स भी बन के कंप्लीट हो गए। इसी तरीके से मुझे दूसरा बनाना है। तो देखिए ऐसे मैंने ये बना रखा है। अब देखिए हम इसको टक कर देंगे। ये देखिए यहाँ पर जो ये वाली लाइन है इसके एंड में हम इसको यहाँ पे इसको टक कर देंगे। आप चाहें तो उल्टे तरफ से भी इसको टाँक सकते हैं ऐसे। ये देखिए इस तरह से हम इसे पलट लेंगे यहाँ पे और इस साइड से हम इसे टाँक देंगे। इसी तरह से हम दूसरा वाला टक करेंगे। ये देखिए दूसरा हम यहाँ पे टक करेंगे। तो देखिए इस तरह से ये अच्छे से टाँक देंगे। ये देखिए इसके ईयर्स मैंने यहाँ पे टक कर लिए। अब इसका माउथ बनाएंगे। तो माउथ के लिए देखिए एक और दो, दो साइड इस, इस साइड छोड़ रही हूँ, दो रो, दो रो इस साइड, और सेंटर वाले पॉइंट पे मैं यहाँ पे उल्टे तरफ से इसमें इस तरह से बनाऊंगी। तो यहाँ पे थोड़ा सा हमें गोल में बनाना है, तो इस तरह से बनाते जाना है। देखिए इस तरह से। अब देखिए आई आप चाहें तो इस तरह के मोती लगा सकते हैं या फिर ब्लैक कलर की बूल से बना सकते हैं। आई को आप इस जगह बनाइए दोनों साइड। तो हम इसको बना लेते हैं, फिर दिखाते हैं। ये देखिए मोती मैंने फैब्रिक ग्लू से लगाए हैं, आप चाहें तो धागे से भी टक कर सकते हैं। अब देखिए मैं इसमें डोरी डालूंगी। तो डोरी डालने के लिए मैं इसमें क्रोशिया का यूज करूंगी। क्रोशिया से मैं डोरी बना के कंप्लीट करूंगी। ये देखिए इस तरह से चैन चैन बनाते जाना है, आपको जितनी लंबी चाहिए ऐसे। ये देखिए तो ऐसे ही हम बना के इसको कंप्लीट करेंगे। ये देखिए, मैंने डोरी बना ली है। अब देखिए, आप जहाँ चाहें यहाँ से कहीं साइड डोरी भी डाल सकते हैं। तो थोड़ा थोड़ा दूर पे इस तरह से तीन तीन फंदे छोड़ के एक लाइन छोड़ रही हूँ मैं इसकी, ऐसे। ये देखिए, ऐसे करके मैं डोरी डाल के इसको कंप्लीट करूँगी। ये देखिए, इस तरह से। इसी तरह से हम इसको यहाँ पे देखिए लास्ट में निकाल के नॉट लगा देंगे। ये देखिए, आप चाहें तो इसमें पॉम पॉम भी डाल सकते हैं।